हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूँ, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूँगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फ़ोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो आप हमें WhatsApp के ज़रिए, सिगनल के ज़रिए या फिर टेलीग्राम के ज़रिए मैसेज सेंड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायर शेप में नज़र आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स को चेक किया जाए तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मीडियम लेंथ में इनकी फिंगर्स नज़र आ रही हैं और सभी फिंगर्स के ऊपर आपको कुछ इस तरह की बारीक सीधी खड़ी रेखाएं नज़र आएंगी। ऐसी रेखाओं का हथेली में फिंगर्स के लोअर और मिडल फैलेंजेस के ऊपर होना यह दर्शाता है कि नेटिव काफ़ी मिलनसार स्वभाव का रहने वाला है। ओवरऑल इनकी फिंगर्स काफ़ी थिक नज़र आ रही हैं, जिस वजह से अच्छी एनर्जी एंड स्टेमिना इनके भीतर रहेगा। यह जो एरिया आप यहाँ से देख सकते हैं फिंगर्स की थिकनेस को। इनकी मरकरी फिंगर काफ़ी लो सेट नज़र आ रही है। अगर मैं यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ करता हूँ तो कुछ इस तरह की एक रेखा बनती हुई, जिसमें आप देखेंगे यह फिंगर नीचे से शुरू हो रही है बाकी फिंगर्स के मुकाबले, जबकि बाकी की तीनों फिंगर्स गुरु फिंगर, शनि और सूर्या, ये तीनों फिंगर्स काफ़ी हाई सेट हैं। इस फिंगर का लो सेट होना नेटिव को शाई नेचर देता है। थोड़े कम्युनिकेशन स्किल्स भी कई बार इसकी वजह से वीक रहते हैं, क्योंकि यह फिंगर आपको सूर्य फिंगर के टॉप फैलन से थोड़ा नीचे रहती हुई, यहाँ से यह जो एरिया है इससे अगर यह लंबाई में नीचे रह जाए तो थोड़े कम्युनिकेशन स्किल्स भी कमज़ोर रह सकते हैं और थोड़ी शाई टाइप की नेचर इनकी रहने की संभावना अधिक रहेगी। अगर हम इनकी तर्जनी की बात करें तो बिल्कुल स्ट्रेट और काफ़ी अच्छी थिकनेस में यह फिंगर नज़र आ रही है, जिसकी वजह से नेटिव काफ़ी नॉलेजेबल होता है। अच्छी लीडरशिप क्वालिटीज़ ऐसे व्यक्ति के भीतर रहती हैं। धार्मिक प्रवृत्ति की पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की रहती है। धर्म कर्म के काम करने ऐसी चीज़ों में रुचि ऐसे नेटिव की बढ़ती जाती है। जैसे जैसे इनकी एज बढ़ेगी, चालीस की एज के बाद ऐसा व्यक्ति काफ़ी ज़्यादा स्पिरिचुअल माइंडेड हो जाएगा, जिनके हाथ में मरकरी फिंगर लंबाई में अच्छी हो, थिक हो और यह सूर्य फिंगर के इक्वल हो। जैसे अब यहाँ पर देखेंगे ये लगभग सूर्य फिंगर की लेंथ के इक्वल आपको नजर आएगी। अगर हम इनकी शनि फिंगर की बात करें तो बिल्कुल स्ट्रेट और बिल्कुल थिकनेस में यह काफ़ी अच्छी फिंगर नजर आ रही है। इस तरह की स्ट्रेट फिंगर का होना, थिक फिंगर का होना दर्शाता है कि ऐसे नेटिव बहुत ही मेहनती होते हैं। एक अनुशासन प्रिय टाइप की डिसिप्लिन पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की रहती है और साथ ही साथ ऐसे व्यक्ति न्यायप्रिय होते हैं और अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से अच्छी प्रोग्रेस जीवन में पाने में कामयाब रहते हैं। सूर्य फिंगर की बात की जाए तो आप यहाँ पर देखेंगे स्ट्रेट सूर्य फिंगर यहाँ पर दर्शाती हैं कि नेटिव का अच्छा सोशल सर्कल रहेगा। थोड़ी रिस्क टेकर टाइप की पर्सनैलिटी भी ऐसे व्यक्ति की रहती है जिनकी यह फिंगर स्ट्रेट हो और काफ़ी क्रिएटिव क्वालिटीज ऐसे व्यक्ति के भीतर रहती हैं जिनकी यह फिंगर लेंथ में अच्छी हो और लगभग इस तर्जनी के इक्वल पहुंच जाए तो ऐसे व्यक्ति काफ़ी क्रिएटिव नेचर के होते हैं, काफ़ी अच्छी आर्टिस्टिक क्वालिटीज ऐसे व्यक्ति के भीतर देखी जा सकती हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को, उसके बाद हम चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को भी। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हैं इनका गुरु पर्वत का जो एरिया है, यह जो एरिया है आपको काफी उभरा हुआ नजर आएगा। एक प्रोमिनेंट बृहस्पति माउंट का होना नेटिव को ज्ञानवान बनाता है और यहाँ पर आपको एक स्क्वायर का साइन बनता हुआ भी नजर आएगा। इस तरह का चिन्ह व्यक्ति को काफी प्रोटेक्शन देता है। ऐसे व्यक्ति की फैमिली लाइफ इस तरह के स्क्वायर की वजह से प्रोटेक्टेड रहती है। परिवार में थोड़ी दिक्कतें आ सकती हैं क्योंकि इनके जो इनका शुक्र पर्वत है इसके ऊपर आपको बहुत सारी रेखाएं नजर आएंगी, जिस वजह से कुछ ना कुछ चिंताएं नेटिव को अपने परिवार को लेकर रहती हैं। लेकिन इस तरह का स्क्वायर का चिन्ह गुरु पर्वत के ऊपर होना नेटिव की प्रोटेक्शन करता है। ऐसे व्यक्ति की फैमिली लाइफ को प्रोटेक्ट करने का काम बृहस्पति पर, पर्वत के ऊपर बनने वाला ऐसा चिन्ह जरूर करता है। और नेटिव काफी स्पिरिचुअल माइंडेड होता है, ऐसे व्यक्ति नॉलेजेबल होते हैं और दूसरों को रास्ता दिखाने की कैपेबिलिटी ऐसे व्यक्ति के भीतर रहती है। अगर हम इनके शनि की बात करें तो शनि का माउंट आपको यहाँ पर हल्का सा दबता हुआ नजर आएगा। यहाँ से यह माउंट दबना नेटिव की हार्ड वर्क को बढ़ाता है। ऐसे नेटिव जिनका शनि पर्वत दब रहा हो इन्हें काफी मेहनत करनी पड़ती है, जीवन में उतार चढ़ाव भी काफी अधिक रहते हैं। आप यहाँ पर देखेंगे इनकी जो शनि रेखा है यहाँ से शुरू हो रही है नीचे से, इसको हम भाग्य रेखा भी कहते हैं। अगर यह रेखा इस तरह से शनि पर्वत तक सीधा पहुंच जाती है तो इसको बहुत अच्छा माना जाता है। ऐसी रेखा इन लोगों के हाथ में होती है, इन्हें जीवन में निरंतर इनकम मिलती रहती है। ऐसे व्यक्ति जिनके शनि पर्वत तक यह रेखा पहुंच जाए, ओल्ड एज तक पहुंचते पहुंचते काफी तरक्की कर लेते हैं। लेकिन साथ ही साथ आपको यहाँ पर कुछ स्ट्रेस लाइंस भी नजर आएंगी। यह रेखाएं जो इनकी इस शनि रेखा को काट रही हैं, इन्हें हम राहु रेखाएं कहते हैं। जब यह रेखा कटती है बीच में राहु रेखाओं से तो नेटिव को काफी सारे अप्स एंड डाउन्स का सामना अपने जीवन में करना पड़ता है। समय समय पर कई बार धन से संबंधित दिक्कतों का, कई बार हेल्थ से जुड़ी दिक्कतों का सामना ऐसे व्यक्ति के जीवन में आता है जिनकी शनि रेखा इस तरह से स्ट्रेस लाइंस की वजह से आपको बीच में से कटती हुई नजर आए। और अगर हम इनके सूर्य पर्वत की बात करें तो आप देखेंगे सूर्य पर्वत का जो एरिया है वो भी आपको हल्का सा दबता हुआ नजर आएगा। और सूर्य माउंट जिन लोगों का दबता है उन्हें यश नहीं मिल पाता। ऐसे नेटिव दूसरों की कितनी भी मदद कर लें, दूसरों की कितनी भी हेल्प कर लें, बदले में कोई इनाम नहीं मिलता, कोई अप्रिसिएशन नहीं मिलती, जिसे हम यश की कमी कहते हैं। लेकिन यहाँ पर आपको एक सूर्य रेखा नजर आएगी। आप देख सकते हैं यहाँ पर एक जो बारीक रेखा कुछ इस तरह से इनकी हार्ट लाइन से बिल्कुल ऊपर आपको नजर आ रही होगी। इस तरह की सूर्य रेखा का होना नेटिव को लेटर एज में चलकर लाभ देता है। ओल्ड एज में पहुंचकर ऐसे व्यक्ति काफी अच्छी पहचान सोसाइटी में बना पाने में कामयाब रहते हैं। यहाँ पर एक त्रिकोण का चिन्ह आपको इस एरिया में बनता हुआ नजर आएगा। सूर्य पर्वत के ऊपर त्रिकोण का बनना नेटिव को गवर्नमेंट की तरफ से लाभ दिलवाता है। ऐसे व्यक्ति अगर गवर्नमेंट जॉब में जाते हैं तो वहां पर इन्हें काफी अच्छी तरक्की मिलती है और इवन पॉलिटिक्स के जरिए भी काफी अच्छा नाम ऐसा व्यक्ति अपनी ओल्ड एज में बना पाता है। अगर हम बात करें इनके मरकरी की, तो मरकरी का माउंट लो सेट होना यहाँ पर थोड़ा सा नेगेटिव रिजल्ट देता है, क्योंकि मरकरी हमारे कम्युनिकेशन स्किल्स को दर्शाती हैं। अगर यह माउंट लो सेट होता है तो इंसान थोड़े शर्मीले स्वभाव का हो सकता है, जल्दी ओपन अप होने वाली पर्सनैलिटी नहीं रहती। लेकिन इसके इन सब चीज़ों के बावजूद आपको मरकरी रेखा यहाँ पर नजर आएगी। यह जो रेखा है इसे हम मरकरी लाइन कहते हैं, बुध की रेखा इसको कहा जाता है। और जिनके हाथ में मरकरी लाइन मौजूद होती है वो इस लो सेट होने की जो नेगेटिविटी है उसको भी दूर कर देती है। इसके साथ साथ आप यहाँ पर देखेंगे कुछ खड़ी रेखाएं मरकरी माउंट के ऊपर नजर आ रही हैं। इस तरह की रेखाएं मरकरी माउंट के ऊपर होना अच्छा माना जाता है। जिन लोगों के हाथ में बुध पर्वत के ऊपर खड़ी रेखाएं होती हैं, ऐसे व्यक्ति दूसरों की प्रॉब्लम्स को समझने वाले होते हैं। अपने शब्दों से, अपने कर्मों से, अपनी सलाह या कंसल्टेशन से लोगों की प्रॉब्लम्स को दूर करने की काबिलियत ऐसे व्यक्ति के भीतर देखी जा सकती है। अगर हम इनकी मेजर लाइंस की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे इनकी हार्ट लाइन, यह इनकी हार्ट लाइन है, बिल्कुल स्ट्रेट चलती हुई आपको नजर आएगी यहाँ तक, और यहाँ से इसमें से एक ब्रांच निकलकर गुरु पर्वत की तरफ बढ़ती हुई। यह जो चिन्ह बनता है इसको विष्णु चिन्ह कहा जाता है। और जिन लोगों के हाथ में इस तरह का विष्णु चिन्ह बनता हो, ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में बहुत अच्छी तरक्की कर पाने में कामयाब हो जाते हैं। लेकिन यह तरक्की नेटिव को तभी मिल पाती है जब ऐसा व्यक्ति ईमानदारी के रास्ते पर चले, कोई भी बेईमानी का काम ना करे। अगर ऐसा व्यक्ति जिसके हाथ पर ऐसा विष्णु चिन्ह बन रहा हो, गलत रास्ते पर चलकर बेईमानी से धन कमाने की कोशिश जीवन में करने लगे तो बड़ी दिक्कतें आ सकती हैं और लाइफ में तरक्की रुक सकती है। इसलिए जिनके हाथ पर भी यह चिन्ह बनता है उन्हें हमेशा यही सजेस्ट करता हूं कि ईमानदारी के रास्ते पर अगर आप चलते रहेंगे तो आपकी लाइफ में बहुत अच्छी तरक्की आपको देखने को जरूर मिलेगी। अगर हम इनकी माइंड लाइन की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे माइंड लाइन कुछ इस तरह से चलती हुई और इस माइंड लाइन को स्ट्रेस लाइंस यहाँ पर आपको काटती हुई नजर आएंगी। यह जो रेखाएं हैं जो इनकी माइंड लाइन को क्रॉस कर रही हैं और या कुछ रेखाएं टच करती हैं, इन रेखाओं की वजह से स्ट्रेस रहने की संभावना बढ़ जाती है। ऐसे व्यक्ति जिनकी मस्तिष्क रेखा कट रही हो उन्हें किसी न किसी तरह का तनाव रह सकता है, थोड़ी एंग्जाइटी की दिक्कत ऐसे व्यक्ति को रहती है। ओवरऑल माइंड लाइन लंबी होने की वजह से इनकी मेमोरी अच्छी रहने की संभावनाएं यहाँ पर बन रही हैं। अगर हम इनकी जीवन रेखा की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे जीवन रेखा लेंथ में अच्छी है, जिसकी वजह से इनकी एज लगभग 75 के अराउंड रहने वाली है। यहाँ से शुरू होने वाली यह रेखा आप देखेंगे लगभग यहाँ पर आकर थोड़ी ओवरलैप होती हुई और इस एरिया तक पहुंचती हुई। इस तरह की लाइफ लाइन नेटिव को एक लंबी एज देती है। लगभग 75 के अराउंड ऐसे व्यक्ति की एज रहने की संभावनाएं बनती हैं, लेकिन हेल्थ इश्यूज का सामना भी नेटिव को करना पड़ता है। जब जब यह रेखा कटती है स्ट्रेस लाइंस की वजह से, जैसे आप यहाँ पर देख पाएंगे कई जगह से यह रेखा आपको जीवन रेखा कटती हुई नजर आएगी। इसकी वजह से माइनर हेल्थ इश्यूज भी नेटिव को रहते हैं। हेल्थ से संबंधी समस्याओं का सामना ऐसे व्यक्ति को अपने जीवन में समय समय पर करना पड़ सकता है। अगर हम इनके चंद्र पर्वत की बात करें तो आप देखेंगे चंद्र पर्वत का यह जो एरिया है आपको यहाँ पर काफ़ी सारी रेखाएं नजर आएंगी। ऐसी रेखाएं जितनी अधिक मात्रा में चंद्र माउंट के ऊपर मौजूद होती हैं उतनी ज़्यादा ट्रैवल नेटिव की लाइफ में रहती है। शॉर्ट डिस्टेंस ट्रैवल की संभावनाएं ऐसे व्यक्ति के जीवन में बनती हैं, लेकिन इतनी ज़्यादा रेखाएं होने से एंग्जाइटी की संभावनाएं, जिसको हम बेचैनी की समस्या कहते हैं, ऐसी समस्या का सामना नेटिव को करना पड़ सकता है। हाथ में केतु एरिया के ऊपर आपको फिश का सिंबल यहाँ पर बनता हुआ नजर आएगा। कुछ इस तरह की रेखाएं जो आप यहाँ पर देखेंगे इनकी जीवन रेखा के माध्यम से यह जो एक चिन्ह बन रहा है इसको हम मछली का चिन्ह कहते हैं और यहाँ पर इस तरह का मछली का चिन्ह बनना इंडिकेट करता है कि नेटिव को जीवन में अचानक धन लाभ हो सकते हैं, इनहेरिटेड वेल्थ मिलने की संभावनाएं, इंश्योरेंस के जरिए धन मिलने की संभावनाएं इस तरह का चिन्ह दर्शाता है। इस तरह का चिन्ह इस एरिया पर बनना काफ़ी अच्छा माना जाता है। इस तरह का चिन्ह काफ़ी भाग्यशाली होता है। अगर हम बात करें इनके शुक्र पर्वत की तो यह जो एरिया है वीनस यानी शुक्र का एरिया है। यह माउंट उभरा हुआ हो तो नेटिव के जीवन में हर तरह की सुख सुविधाएं होती हैं, लेकिन इस माउंट के ऊपर भी ऐसी आड़ी रेखाओं का होना अच्छा संकेत नहीं माना जाता। इन्हें हम वरी लाइंस कहते हैं और अगर ऐसी वरी लाइंस शुक्र पर्वत के ऊपर मौजूद होती हैं तो नेटिव को परिवार की तरफ से कुछ ना कुछ चिंताओं का सामना करना पड़ता है। मैरिड लाइफ में भी थोड़ी इंस्टेबिलिटी रहने की संभावनाएं इस तरह की रेखाएं बढ़ा देती हैं। तो दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊँ, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।